हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो आपके समक्ष टॉपिक प्रस्तुत हुआ है, कई मानने में काफ़ी महत्वपूर्ण है हर एक एग्जाम व्यू से, ठीक है। इसमें हम हर एक बात पे विस्तार पर चर्चा करेंगे और वो सारे जो है पहलू पर विचार करेंगे जो अब तक अछूता था। तो चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
यहाँ पर जो हम कर रहे हैं सरहिंद, सरहिंद जो है मुख्य ऐतिहासिक स्थान के अंतर्गत है। ये मैप वर्क है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। देखा जाए तो सरहिंद काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान है, लेकिन टॉपिक को आगे बढ़ाने से पहले मैं इतना ही आपको कहता हूँ कि जितना हो सके मोबाइल में जो है इस चैनल को सेव करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें, क्योंकि अगर Tripan चैनल को सेव नहीं कीजिएगा तो अगले वीडियो का नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, ठीक है। तो आप समझदार स्वयं हो, तो सब्सक्राइब करके चैनल को जो है अपने मोबाइल में सेव करें। जैसे कि हम बात यहाँ पर कर रहे हैं सरहिंद। सरहिंद काफ़ी महत्वपूर्ण जो है स्थान है। सरहिंद पंजाब के फतेहगढ़ साहिब जिले में ऐतिहासिक महत्व का एक स्थान है। यह नक्शबंदी सूफी समुदाय की गतिविधियों का केंद्र रहा है, यानी जो सूफी संत थे उनका मुख्य गतिविधियां जो था इसी समय सरहिंद के आसपास ही होती थी। और यहाँ पर 360 के करीब जो है मस्जिदों या मकबरे मौजूद है। 360 यहाँ पर अभी भी जो है मकबरे मौजूद है। सरहिंद का जिक्र प्रशर संहिता, ब्राही मीर की बृहद संहिता और अलबदानी की किताब उल हिंद में मिलती है। ये किताबें में जो है सरहिंद के बारे में बहुत ही विस्तृत जानकारी मिलती है किताब उल हिंद में। और यह मोहम्मद गौरी के विरुद्ध पृथ्वीराज चौहान का फौजी चौकी था। सरहिंद जो था, जब यहाँ पर पृथ्वीराज चौहान राज करते थे तो मोहम्मद गौरी के विरुद्ध पृथ्वीराज चौहान ने यहाँ पर फौजी चौकी बनाई थी सरहिंद को। और पृथ्वीराज चौहान की पराजय के बाद यह गौरी सल्तनत का हिस्सा बन गया। यानी गौरी सल्तनत का हिस्सा कब बना? जब पृथ्वीराज चौहान हार गए। मोहम्मद गौरी से पृथ्वीराज चौहान जब हार गए तो यहाँ पर मोहम्मद गौरी ने इसका अपने सल्तनत का हिस्सा बना लिया। और आगे देखा जाए तो नसरुद्दीन शाह ने 1246 से छियासठ ईस्वी में बड़े से किले का जो है निर्माण करवाया और तुगलक राजवंश के शासन के फिरोज शाह तुगलक ने अपने आध्यात्मिक मार्गदर्शक सैयद जलालुद्दीन बुखारी के कहने पर तेरह सौ इकसठ ईस्वी में उसकी पुण्य स्थापना किया। किसकी? सरहिंद की। किसने स्थापना किया?
सैयद जलालुद्दीन बुखारी के कहने पर तुगलक ने किया। यानी फिरोज शाह तुगलक ने जो है बुखारी, जलालुद्दीन बुखारी के कहने पर जो है इसका जो है स्थापना किया। और देखा जाए तो सामना की पुरानी जागीरदारी की जो है बांट कर इसे अलग परागण बना दिया गया, यानी बाद में जो है इसको अलग अलग परागण के रूप में देखा गया। उसने सतलुज नदी से एक नहर भी खुदवाई। सतलुज नहर से देखा जाए तो एक नहर भी खुदवाई गई। यह दिल्ली सल्तनत का एक मजबूत गार्ड था। देखा जाए तो ये महत्वपूर्ण गार्ड था। सरहिंद में ही 1526 ईस्वी में पानीपत की पहले लड़ाई से पहले बाबर ने इब्राहिम लोदी की फौज को जो है पेशकदमी को रोका था। अकबर के शासनकाल में इसने जो है सरकार के प्रधान केंद्र और सबसे अधिक आमदन देने वाले व्यापार केंद्र के रूप में अपना महत्व फिर स्थापित कर लिया। मुगलों के अधीन इसकी खुशहाली के कारण इसे सरहिंद भ्रूण के नाम से भी जाना जाने लग सका। और इसका अर्थ यही होता है कि सरहिंद बावन, क्योंकि यहाँ पर बावन लाख की आमदन देता था, इसलिए इसको जो है सरहिंद बावन के नाम से भी जाना जाता था। देखा जाए तो एक महत्वपूर्ण बात यह भी आता है, सरहिंद के सूबेदार वजीर खान ने गुरु गोविंद सिंह के दो छोटे साहिबजादे जोरावर सिंह और फतेह सिंह दीवार में जिंदा जो है चिनवा दिए गए। यानी देखा जाए तो ये समय काल काफ़ी महत्वपूर्ण था, जहाँ पर जो है सरहिंद के सूबेदार वजीर खान ने गुरु गोविंद सिंह जी के दो शहजादों को जो है दीवार में जिन, जिंदा चुनवा दिया। और इस अपवित्र कार्य के विरोध में बंदा बहादुर ने उसे 12 मई 1710 ईस्वी में चंपचीरी की लड़ाई में पराजित किया। किसे? वजीर खान को, क्योंकि वजीर खान ने जो कुकर्म किया था, गुरु गोविंद सिंह जी के दो पुत्रों को जो है जिंदा चुनवा दिया था, इस का कार्य कुकर्म कार्य के कारण जो है बहा, बंदा बहादुर काफ़ी नाराज हुए और उन्होंने जो है वजीर खां को जो है लड़ाई में पराजित कर दिया। और ये सिर्फ देखा जाए तो सरहिंद से 10 किलोमीटर की दूरी पर हुआ। कहते हैं ये काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल थी जहाँ पर सरहिंद को फतेह कर लिया, यानी बंदा बहादुर ने जो है सरहिंद को फतेह करके यानी विजय हासिल करके इस ऐतिहासिक लड़ाई में मुसलमान फौजियों समेत वजीर खान को मार गिराया, क्योंकि वजीर खान ने जो कार्य किया था उसके लिए जो है यहाँ पर बंदा बहादुर ने उसी प्रकार की सज़ा दी। सिखों ने सरहिंद पर कब्जा कर लिया और भाई बंजर सिंह को इसका सूबेदार बना दिया। किसका? सरहिंद का। सरहिंद का सूबेदार जो बन गए वो बंजा सिंह को बना दिया गया। और सतारह सौ चौंसठ ईस्वी में जस्सा सिंह लहवालिया ने सरहिंद के सूबेदार जैन खान को हटाकर इस पर कब्जा कर लिया।
यानी देखा जाए तो सूबेदार जैन खान को खान को हटाकर इस पर कब्जा कर लिया। और सरहिंद के महत्वपूर्ण स्थापित ऐतिहासिक स्थान जो कि दो साहिबजादों और उनकी दादी माता गुजरी की याद में जो है निर्मित गुरुद्वारा फतेहगढ़ साहिब, शेख अहमद सरहिंदी की मज़ार, लाल मस्जिद, उस्तान साहिब दीर्घ गुंबद और जब देखा जाए तो जाहेद हवेली और आम आम खास बाग, ये काफ़ी महत्वपूर्ण थे जो यादगार के रूप में देखा जाता है। तो देखा जाए तो सरहिंद का बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, जहाँ पर गुरु गोविंद सिंह जी के दो बच्चों को यहाँ जो है जिंदा चुनवाया गया था। वहीं पर बंदा बहादुर ने वजीर खां को हराकर उसको मौत के घाट भी उतारा था। और ये सरहिंद का जो है स्थान इसीलिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण बन जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।